आप सभी को नमस्ते और साथ में तेंक इंडिया की पूरे टीम को बहुत बहुत धन्यवाद की आप लोगों ने एक ऐसे जोलंत विशेव पर आज गोश्टी आयोजित करने का कालिक्रम किया और शहदाद जी ने जेनियू के बारे में इतना कुछ बोला है कि मैं खुद भी जेनियू की छात्रा हूँ और ऐसी चीजों को फोकस करती रहती हूं फेस गरती हूं इसी चीजों को 2016 से सबसे ज़्यादा पेस कर रही हूँ, 13 वे जेनियू कैमपस में आई, तब से देख रही हूँ ये सब तो जब हम बात करते हैं मधेत के उपर और राज द्रों के उपर और ये जेनियू जैसे कैमपस में खड़े होकर कि जब हम इन टापिक्स पर बात करते हैं मधेतों का स्थान नहीं है विचारों को रखने का स्थान नहीं है और जो कोई भी बोलना चाहता है उसके उपर सीथे राज द्रों का केस कर दिया जाता है तो जिस JNU campus में मैं खड़ी हूँ, इसी JNU campus में 2016 में बहुत कुछ ऐसी घड़नाएं हुई, मैं किसी भी नारे को दोराना नहीं चाहती हूँ, क्योंकि जो नारा 2016 में लगा वो वास्तों में freedom of expression के नाम पे खिया गया, वो गलत था, और वो चीजे सब के नजर में है, सब को मैं आपको थोड़ा सा अपनी इतिहास की तरफ Indian knowledge tradition भारती ज्यान परंपरा की ओर ले जाना चाहूंगी, जो कहा जाता है कि भारत में मत्भेदों के लिए स्थान नहीं है, क्योंकि जब हम मत्भेदों की बात करते हैं, तो हमें भारती ज्यान परंपरा की ओर देखने पर य ज्यान में आता है कि इसी भारती ज्यान परंपरा में कुल नौ दर्शन है, knowledge system जो हमारा उट में नौ दर्शन है, जिनमें छे आस्तिक दर्शन तो तीन नास्तिक दर्शन भी है, जिनमें सांग की योग, न्याय, वैशेशिक, वेदान्त और मिमांसा ये छे दर्शन आस्ति नहीं करते हैं, और वेदों को मानने और वेदों को ना मानने की बावजूत भी ये नौ दर्शन एक साथ पैलर भारत की इसी knowledge system में exist करते हैं और एक साथ आंगे वड़ते हैं, इवन जब आप मिमांसा के शास्त्रों को देखेंगे तो उसमें मिमांसा दर्शन की जो शास्त की रचना करते हैं, तो वो अपने पॉइंट को सिद्ध करने के लिए, अपनी बात को सिद्ध करने के लिए वो बहुत दर्शन को भी mention करते हैं और वो दिस्ट जो तर्क देते हैं मिमांशा सास्त्र को गलख ठहराने के लिए, वो तर्को को मिमांशा सास्त्र में शामिल भी करते हैं और उनकी बात को लोजिकली काटते हुए अपनी बात को वो सिद्ध करते हैं इसके साथ ही एक अलग दर्शन नास्तिक दर्शन जो की चारवाग दर्शन है जो कहता है कि यावत जीवे सुखम जीवे त्रिडम खृत्वा घ्रतम भी बेस मतलब जब तक जीओ सुख से प्रह्म को मान करके वो यह भी कहते हैं कि संसार में जो कुछ भी है वो ब्रह्म ही है तो जो चीज मुझे वो प्रह्म मेरे अंदर भी है आप सब के अंदर है तो इसका मतलब जो चीज मुझे ठीक लग रही है जो मेरे लिए अच्छा है वो आपके लिए अच्छा है जो मेर प्रवारत में आगे बढ़ती हैं वह बात अलग होती है कि पढ़ने वाला व्यक्ति किस चीज़ को ज़्यादा सुछकर करके समाज कैसा हमारा आगे बढ़े समाज किस तरी किसे आगे चले वह उस विश्या में ज्यादा सूचता है बात लगे कि समय बदलते बदलते आज हम जब ज़्यादा व्यक्ति के इंद्र तो हो जाते हैं ज़्यादा व्यक्ति के बारे में सोचने लग जाते हैं वास्तों में वो चीज हमारी रग रग में बसा हुआ है, हमारी नियू में ही वो चीज है, वो चीज हमारे अंदर बसी हुई है, और जब वो मत भिनता की बात करते हैं, तो वो मत भिनता की बात जब आगे बढ़ती है, तो वो अभिवेक्ति की आजादी और अभिवेक्ति की स अभिवेक्ति की आजादी और राचद्रों के बीच में बहुत छोटी सी लाइन है उस लाइन को देखना उस लाइन को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि जब इस जेन्यू कैमपस में 9 फेबरी को 9 परवरी 2016 को अभिवेक्ति की आजादी के नाम पर देश को तोड़ने की कसमे खाए गई जब इस जेन्यू कैंपस में अभिवेक्ति की आजादी के नाम पर है अपने देश के लोगतंतर के मंदर पर अटैक करने वाले आतंकवादियों की बरसी मनाएगे और कहा गया कि कितने अफजल मारोगे घर घर से अफजल निकलेगा और बोला गया कि हम बंदूग के दंपर लेंगे आजादी हम छीन के लेंगे आजादी और कुछ और भी ऐसे स्लोगन लगे जिनमें अपने देश की तो जैकार किसी ने नहीं की बस दूसरे देश जो पडोसी देश उनकी जैकार जरूर की तो जब हम 124A को देखते हैं जब हम राजद्रोग को देखते हैं भारती दन संगिता में हम जब जाते हैं और 124A की तरफ जब हम दृष्टिपात करते हैं तो हमें समझ में आता है जो राजद्रोग की परिभाश उसकी तरफ ध्यान देनी की ज़रत है कि जब आप समाज में अधिरता हुपन करने की कोशिश करते हो जब आप समाज में हिंसा हुपन करने की कोशिश करते हो तो वो अभिवेक्ति की आजादी अभिवेक्ति की आजादी नहीं वो राज द्रोग कहनाता है इसलिए जब आप अपने देश के साथ साथ दूसरे देश के जैकार करते हो तो वो आपका एक बार अभिवेक्ति के आजादी के अंदर गत आ जाएगा पर जैसे ही आप ये कहने लग जाते हो कि भारत तेरे टुकड़े होंगे जब आप इन नारों को रिपीर बोलने लग जाते हो या फिर आप बंदू के दम पर आजादी के नारे लगाते हो और पूरे समाज में एक आज स्थिर्ता उत्पन्न करने की कोशिश करते हैं जब आप इन नारों के थ्रू देश को तोड़ने देश की एकता अखंड़ता और संप्रभुता की उपर प्रश्रचिन लगाने का प्रयास करते हैं तो वो अभिवेक्ति की आजादी नहीं वो देश द्रोग और राज द्रोग के लाने लग जाता है तो अभिवेक्ति की आजादी और राज द्रोग के बीच जो एक छोटी से रेखा है जो एक छोटी से लाइन है उसको आज समझने की दवरत है अगर हम नहीं समझेंगे तो आपका एक सेंटेंस आपकी अभिवेक्ति की आजादी से उठ करके वो सीथे राज द्रोग पर चल समय में जब अभिवक्ति की आजादी को संकुचित करने और उसको नियंत्रित करनी की कोशिश की तो वो कॉंग्रेस के लोग ही थे कॉंग्रेस के राजनेता थे जिन्होंने उसको संकुचित करने का प्रयास किया मुझे शर्म आ रही है ये कहते हुए कि एक समय तो बहुत हो जब अभिवेक्ति की आजादी को सीमित करने का कारे किया और आज 2016 से लेकर के आज का वो समय है जब देश के खिलाफ नारे लगाने वालों के नारों का समर्थन यहीं कॉंखरिस पार्टि अभिवेक्ति की आजादी के नाम पर करती है यह को समदुने कि आपसके यह की आज सबता है कि अभिवेक्ति की आजादी के नाम पर देश को तोड़ने की बाते करना ये कतरी परदाश्ट नहीं किया जाएगा मैं मानती हूँ कि इसी जेइन्यू कैंपस से ऐसी आवाजे उठी जो कि राज़ द्रोग में आती है पर इसी जेइन्यू कैंपस से हम जैसे लोगों ने मेरे जैसे बहुत सारे ABVP के और राश्रवादी विचारधारा के लोग है जिन्होंने खड़े हो करके उन नारों के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद किया और जिसका परिणाम ये हुआ कि पूरे भारत में देश भक्ती क्या है नाशनलिजम क्या है इसके एक डिबेट छेट पाई और आज लोगों के अंदर देश भक्ती के बारे में जनेत का नाशनलिजम किस तरीके का नाशनलिजम है जब हम गाजटरों की बात करते हैं तो आज लोगों का कहना है कि जो सरकार के खिलाफ बोलता है उसको जेल में डाल दिया जाता है तो सरकार में की आलोचना करना, सरकार की नीतियों की आलोचना करना वो गलत नहीं है सरकार जो गलत करी है, सरकार की जो नीतियां गलत है आप उनके बारे में खोल कर बोली और वो अभिवक्ति के आजादी है, आप बोल सकते हैं पर विजी सम्मत चुनी गई सरकार के खिलाब बंदूग के दम पर आजादी और बंदूग के दम पर उस सरकार की खिलाब हिंसा भड़काने का प्रयास करना राजद्रों कहनाता है और मैं छोटा सो दारण आप सभी को अपनी हिस्ट्री से ही देना चाहूँगी कि जब अब महाभारत की कथाओं को लेकर के अभिज्यान शाकुंतलम जो की कालिदास जी ने रचना की जब उस टेक्स्ट को पढ़ते है तो राजा दुशियन्त को भरी सभा में वो राजा है और उस राजा को भरी सभा में डाटती है शाकुंतला और एक सम्मांग के लिए प्रियोकियो जाने वाले शब्द आरे का विपरीत शब्द उसका उल्टा शब्द अनार ही कहती है शाकुंतला राजा दुशियन्त को भर कारती है सभा में पर इसके बार विजू की वो आलोचना शाकुंतला की द्वारा की गई वो आलोचना वेटिगत रूप से राजा की आलोचना थी पूरे समाज की प्रतिया फिर पूरे उस राज जी के जो सिस्टम था उसके खिलाब की गई आलोचना नहीं थी इसी प्रकार से यदि हम त्रेता युक की तरफ जाएंगे तो राजा रामचंदर जी के शासनकाल में आयोध्या न चनली राजा रामचंद्र जी सौया को कष्ट दिया सीटा माता ने स्वया को कष्ट दिया लोग दांतरी व्यवस्ता को ध्यान में देते हुए किसी भी प्रकार की राजद्रोका के सथू नहीं गटना उस भोपी ciao का नहीं बादोगू éta लगता और इसी प्रकार से हम जिस्ट विशपर बात कर रहे हैं अभीविक्ति की आजादी मद्धेष यानि मद्धेष को और देख सकते हैं अभीविक्ति की आजादी और वशेत राज़ोह इसके बीच में यह चोटा सफ जाएक को समझनी का वसकता है और इंडिया को बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि आप लोगों ने इस विशे पर, एक जलन्त विशे पर टॉक करने के लिए, चर्चा करने के लिए हम सभी को बुलाया, इसी के साथ मैं अपनी बात को समाप करती हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद